दोस्तों, कभी आपने सोचा है कि पहले के ज़माने के लोग बीमार क्यों नहीं पड़ते थे? पहले के ज़माने के लोग फिजिकल एक्टिविटी बहुत ज़्यादा करते थे और आजकल के टाइम में हम लोग फिजिकल एक्टिविटी से बचने की कोशिश करते हैं। कुछ हमारी सिटिंग जॉब्स हैं, कुछ हमारी लेट नाइट जॉब्स हैं। हमारे खान पान में इतनी ज़्यादा गड़बड़ी आ चुकी है कि ना तो हमारा खाने का सही समय है और ना ही सोने का सही समय है। पहले के ज़माने में अगर किसी को कोई बीमारी होती थी तो लोग अपने किचन में ही घर के मसालों का इस्तेमाल करके अपनी बीमारियों का इलाज कर लिया करते थे। डॉक्टर के नाम पे तो कभी कोई जाता ही नहीं था कि कोई डॉक्टर भी है, किसी के पास जाना भी है बीमारी को लेकर। लेकिन आजकल के समय में छींक आने पर, थोड़े से सर दर्द में भी, थोड़े से पेट दर्द में भी हम सीधा डॉक्टर के पास जाते हैं और बहुत तरह की दवाइयाँ खा खा कर अपने शरीर का सत्यानाश कर लेते हैं। आपने कभी सोचा है कि पेट दर्द जब आपके बहुत तेज उठता है, डॉक्टर दवाई देता है, इमीडिएटली आराम आ जाता है, तो कितनी पावरफुल और कितनी हार्मफुल डोज होंगे जो आपके बाकी के ऑर्गन्स को कितने अच्छे से डैमेज कर देंगे। वो आपकी उस प्रॉब्लम को तो सॉल्व कर देते हैं, लेकिन आपके बाकी सारे शरीर के इंटरनली ऑर्गन्स को बहुत ज़्यादा डैमेज कर देते हैं, बहुत ज़्यादा डाइजेशन को ख़राब कर देते हैं, जिससे आपको ब्लॉटिंग की समस्या, पेट फूलने की समस्या, स्किन एलर्जी और कई तरह की बीमारियां आपको घेर लेती हैं। तो आज से ही दवाइयों को भूल कर घर की किचन में मसालों का इस्तेमाल करें और दवाई खाने से बचें। आज आपको मैं बताने वाली हूँ घर के मसालों में से एक ऐसा मसाला जो जादुई नुस्खे की तरह हमारे शरीर पर काम करता है और हमारे शरीर की हर बीमारी का रामबाण इलाज है। मैं बात कर रही हूँ हल्दी के बारे में। जी हाँ, हल्दी को मसालों का राजा भी कहा जाता है क्योंकि उसमें एंटीबैक्टीरियल और एंटीसेप्टिक गुण पाए जाते हैं जो हमारे सर्दी जुकाम को, हमारी स्किन प्रॉब्लम्स को, हमें डायबिटीज से और ना जाने कितनी बीमारियों से दूर रखते हैं। तो आज मैं आपको बताने वाली हूँ गोल्डन मिल्क के बारे में, जो आपकी स्किन की सारी प्रॉब्लम्स को दूर करके आपके कॉम्प्लेक्शन को लाइटन करके ब्राइटन करने का काम करेगा। तो चलिए जानते हैं हल्दी और हल्दी वाले दूध पीने के फायदे। लेकिन उससे पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। अगर आपके शरीर में भी बहुत ज्यादा मोटापा है, क्योंकि आजकल की सबसे बड़ी समस्या है मोटापा। हमारा मोटापा इतना ज्यादा है कि हमारा कॉन्फिडेंस लो होता जाता है और हम उतने ही स्ट्रेस की वजह से और मोटापे के शिकार होते जाते हैं। तो ऐसे में आपको हल्दी वाले दूध का सेवन जरूर करना चाहिए, क्योंकि हल्दी वाले दूध में ऐसे तत्व होते हैं जो आपकी एक्स्ट्रा चर्बी को पिघलाने का काम करते हैं और उसमें कैल्शियम से भरपूर होता है दूध, जो आपके डाइजेशन को बहुत ही बेहतर रखता है। तो अगर आप भी मोटापे के शिकार हैं तो हल्दी वाले दूध का सेवन जरूर करें। लेकिन वीडियो के एंड में मैं बताऊंगी कि हल्दी वाला दूध बनाना कैसे है, क्योंकि आप में से बहुत सारे लोगों को उसका सही तरीका नहीं पता होता, जिसकी वजह से उससे मिलने वाले पूरे बेनिफिट्स हमारे शरीर को नहीं मिल पाते। अब बात करते हैं दिल के बारे में। दिल हमारा बहुत ही ज्यादा स्ट्रांग होना चाहिए, लेकिन आजकल दिल की बीमारी हर दूसरे बंदे को है। किसी को हार्ट अटैक है, किसी का दिल ठीक से काम नहीं करता।
और इसका खर्चा यानी दिल को ठीक रूप से चलाने के लिए जो अगर हम हॉस्पिटल में जाते हैं तो उसका खर्चा बहुत ज़्यादा है। तो ऐसे में अगर अपने दिल को आप स्वस्थ रखना चाहते हैं तो हल्दी वाले दूध का सेवन करें, क्योंकि ये हमारे शरीर में जमा विषैले पदार्थों को बाहर निकालता है, ब्लड का फ्लो अच्छा करता है, पूरे शरीर में ब्लड का सर्कुलेशन बहुत बढ़िया हो जाता है, जिससे कि हमारा खून पतला रहता है और जितनी भी हमारी धमनियां हैं वहां तक खून का प्रभाव अच्छे से पहुंचता है और दिल हमारा ठीक से काम कर पाता है और फ्यूचर में हर बीमारी से बच पाता है। अगर आपके बच्चे को कोई चोट लग गई है या खेलते खेलते खून निकल गया है या सड़क पे गिरने पर उसकी चोट आ चुकी है या आपके खुद को भी, तो आजकल के टाइम में हम फटाफट से डॉक्टर के पास जाते हैं, लेकिन पहले के जमाने में हल्दी का इस्तेमाल किया जाता था। अगर आपको भी कोई गुम चोट लग गई है या आपके काम करते समय किचन में आपका हाथ छुरे से कट चुका है या किसी तरीके का भी घाव आ चुका है तो तुरंत हल्दी की पट्टी बांध दें। आपका वहीं कितना भी ज्यादा खून बह रहा हो वहीं रुक जाएगा और आपका जख्म भी बिना दवाइयों के दो से तीन दिन में बिल्कुल ठीक हो जाएगा, क्योंकि इसमें एंटीसेप्टिक और एंटीबैक्टीरियल गुण होते हैं। तो इससे आपके पैसे भी बचेंगे और आपका शरीर अंदरूनी तौर पर ठीक भी रहेगा। आप में से बहुत लोगों को मौसम बदलने के साथ छींकें लग जाती हैं या फिर आपको कोई भी परफ्यूम से या किसी भी चीज से एलर्जी है, जब भी कोई तेज खुशबू आपके सामने आती है तो आपको उससे जुकाम होने लग जाता है, हमेशा आपकी छाती में कफ जमा रहता है या आपको फिर अस्थमा की समस्या है, तो ऐसे में आपको हमेशा हल्दी वाले दूध का रोजाना सेवन करना चाहिए, क्योंकि ये आपके छाती में, आपके फेफड़ों में जमा हुआ कफ भी बाहर निकाल देता है और ये आपकी इम्यूनिटी को बहुत ज्यादा स्ट्रॉन्ग करता है, जिससे कि आप जल्दी जल्दी बीमार नहीं होते और साथ में सर्दी जुकाम भी आपको होना बंद हो जाता है। अगर आपकी उम्र 25 की हो चुकी है तो मैं आपसे कहूंगी कि अपनी रोजाना की जिंदगी में हल्दी वाले दूध का सेवन जरूर करें, क्योंकि आजकल के समय में यूथ को यानी यंग जनरेशन को हड्डियों की समस्या बहुत आने लगी है। हमारी हड्डियों में से कट-कट की आवाज आती है, उठते बैठे टाइम हड्डियों में दर्द होता है, एक्सरसाइज करते हैं तो घुटने जवाब दे गए हैं और ये बहुत उम्र के लोगों को नहीं बल्कि 25 से 30 साल के लोगों में ये तकलीफ होने लगी है। तो ऐसे में अगर आपके घर में किसी को पुराने से पुराना गठिया है, मांसपेशियों में सूजन है, नसों में दर्द है, कमर में जकड़न है या ऑस्टियोपोरोसिस की समस्या है, तो आपको हल्दी वाले दूध का सेवन करना चाहिए, क्योंकि ये आपकी हड्डियों को मजबूत बनाएगा। दूध में होता है कैल्शियम और हल्दी में होता है रोग प्रतिरोधक क्षमता, जो आपकी तमाम हड्डियों की तकलीफों को दूर करती है, मांसपेशियों की सूजन को कम करती है, आपके पूरे शरीर को बहुत आराम देती है। तो हल्दी वाले दूध का सेवन जरूर करें। अगर आपका डाइजेशन बहुत ज्यादा वीक है, हमेशा आपको एसिडिटी, ब्लॉटिंग की समस्या रहती है, पेट फूलने की समस्या रहती है, कब्ज की शिकायत है, तो ऐसे में हल्दी वाले दूध से बेटर ऑप्शन आपके लिए कुछ हो ही नहीं सकता, क्योंकि ये आपके डाइजेशन को इंस्टेंट बूस्ट करता है। इसमें करक्यूमिन पाया जाता है जो आपकी एक्स्ट्रा क्राविंग को कंट्रोल करता है, आपके शरीर में से वेस्ट टॉक्सिन्स को निकालता है, आपकी पाचन क्रिया को फास्ट कर देता है, आपकी इम्यूनिटी को स्ट्रॉन्ग करता है। आप पहले से बहुत ज्यादा हल्का और चुस्ती वाला यानी एनर्जेटिक फील करेंगे पूरा दिन अगर आप हल्दी वाले दूध का सेवन करेंगे, क्योंकि जो पेट है ना वो हमारे पूरे शरीर का केंद्र होता है। तो अगर पेट ठीक रहेगा तो आप बहुत सारी बीमारियों से जीवन भर बचे रहेंगे। अगर आपके चेहरे पर बहुत ज्यादा पिंपल आते हैं, आपकी त्वचा बहुत ज्यादा काली और बेजान होती जा रही है, आपकी स्किन में बिल्कुल रौनक नहीं रही या फिर आपके चेहरे पर झुर्रियां आती जा रही हैं, तो ऐसे में रात को सोने से पहले हल्दी वाले दूध का सेवन जरूर करें। ये टर्मरिक मिल्क, ये गोल्डन मिल्क आपके नेचुरली कलर को वाइटन करेगा, आपकी जितनी भी डेड लेयर है उसको निकालेगा, आपकी स्किन को ब्राइट लुक देगा, ग्लोइंग देगा आपका चेहरा पहले से खिल उठेगा और बहुत सुंदर हो जाएगा और आपके ना पिंपल्स बचेंगे ना ही उनके दाग, क्योंकि आपके ब्लड को प्योरीफाई करता है, उसमें से गंदगी को निकालता है। जब आपका ब्लड साफ होगा तो आप ऑटोमेटिकली अच्छे से अंदर इंटरनली ग्लो कर पाएंगे, जो ग्लो आपके चेहरे पर बहुत अच्छे से दिख पाएगा। अगर आपको डायबिटीज है तो ऐसे में हल्दी वाले दूध का सेवन आपके लिए बहुत फायदेमंद है। तो ये आपके शरीर में यानी आपके जो खून में शुगर की मात्रा है उसको कम करता है और आपके डायबिटीज को कंट्रोल करता है। तो ऐसे में आपको हल्दी वाले दूध का सेवन जरूर करना चाहिए। अगर आपको नींद नहीं आती, स्ट्रेस बहुत ज्यादा होता है, तो ऐसे में रात को हल्दी वाला दूध पिएं, क्योंकि ये आपके गुड हार्मोन को रिलीज करता है और स्ट्रेस हार्मोन को कम करता है, जिससे कि आपको एक बहुत ही गहरी और बहुत ही अच्छी नींद आती है। तो हल्दी वाला दूध आपके माइंड को रिलैक्स करेगा, आपकी याददाश्त को बढ़ाएगा। सिर्फ खुद ना पिए बल्कि अगर आपका बच्चा पाँच से दस साल के बीच की उम्र का भी है तो भी उसको हल्दी वाले दूध का सेवन जरूर कराएं। लेकिन उसमें हल्दी का जो आपने क्वांटिटी रखनी है वो चुटकी भर रखनी है। और अगर आपका बच्चा आठ साल से ऊपर हो गया है तो उसको आप एक चौथाई चम्मच दे सकते हैं। अब जान लेते हैं हल्दी वाला दूध बनाना कैसे है। हल्दी वाले दूध के लिए आपको पहले एक गिलास दूध ले लेना है, उसको एक बर्तन में डाल लेना है। उसके बाद आपने वन फोर्थ स्पून यानी एक चौथाई चम्मच हल्दी की डाल लेनी है और उसको अच्छे से उबाल लेना है। उबाल कर आपको एक गिलास में डाल लेना है। डालकर आपको उसको बिल्कुल सिप सिप करके गर्म दूध को पीना है। लेकिन आपने हल्दी की क्वांटिटी एक चौथाई चम्मच से इंक्रीज बिल्कुल नहीं करनी, क्योंकि हल्दी अगर आप ज़्यादा मात्रा में इंटेक करेंगे, सोचेंगे आज ही सारे बेनिफिट ले लूं, तो वो आपके लिए नुकसानदायक भी हो सकती है। तो इससे ज़्यादा क्वांटिटी बिल्कुल ना लें। अगर आपके बच्चे की आठ साल की उम्र है या फिर आपकी साठ साल की उम्र है तो भी आपको एक चौथाई चम्मच ही हल्दी का इस्तेमाल करना है। आप चाहे तो उसको और हेल्दी बनाने के लिए अपने बच्चों को इसमें एक चम्मच गाय का देसी घी मिलाकर दे सकते हैं, जिससे उनका पेट बिल्कुल ठीक रहेगा, उनको कभी कब्ज की शिकायत नहीं रहेगी और उनकी मसल्स भी ग्रो होना स्टार्ट हो जाएंगी। मैं आपसे कहूंगी कि एक्सरसाइजेस करें, लेकिन एक चम्मच घी आप भी जरूर लें, क्योंकि अगर आप हल्दी वाले दूध में एक चम्मच घी डालते हैं तो आपकी स्किन की रौनक आपको एक महीने में ऐसे देखने को मिलेगी जो आज से पहले आपने अभी खुद को नहीं देखा होगा। इनफैक्ट आपकी पुरानी से पुरानी कब्ज को दूर कर देगा बिना किसी दवाई के। और घी जो है ना हमारे हड्डियों को बहुत ताकत देता है, तो घी का इस्तेमाल जरूर करें, चाहे एक चम्मच लें चाहे दो चम्मच लें, लेकिन जरूर घी का इस्तेमाल करें। उसके बदले अगर आपको मोटापे का डर है तो एक्सरसाइज कर लें, लेकिन घी का इस्तेमाल करना बिल्कुल ना छोड़ें, क्योंकि आजकल सबसे ज्यादा तकलीफ यूथ में इसलिए ही हो रही है क्योंकि हमने जंक फूड को तो बना नहीं किया, लेकिन घी सोचकर बंद कर दिया है कि हम मोटे हो जाएंगे। तो अगर आपको मोटापे का डर है तो चीनी छोड़ें, खाना नमक छोड़ें ज्यादा, आप जंक फूड छोड़ें, फ्राइड फूड छोड़ें, लेकिन घी का इस्तेमाल जरूर करें। तो ये थी मेरी कुछ इंपॉर्टेंट टिप्स। अगर आप इनको फॉलो कर रहे हैं या आपको पसंद आई है तो लाइक तो बनता ही है, लाइक जरूर करके जाइएगा वीडियो को, मेरी मेहनत को सफल जरूर कर दीजिएगा। ऐसे ही कुछ बेहतरीन देखने के लिए मेरे साथ जुड़े रहें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye, take care and stay healthy. Love you all.